Nitish Kumar का महिला कार्ड कितना आएगा उनके काम? बिहार चुनाव में क्या है मूक बल? क्या Nitish Kumar को जीत दिला पाएगा मूक बल? मुख्यमंत्री Nitish Kumar द्वारा खेला गया महिला कार्ड उनको एक बार फिर से मुख्यमंत्री का पद दिला पाएगा? अपने पिछले पांच साल के कार्यकाल में Nitish Kumar ने महिलाओं के उत्थान और उनके सशक्तिकरण की दिशा में अनेक महत्वपूर्ण कार्य किए हैं। उनमें पूर्ण नशाबंदी भी एक था। अप्रैल दो हज़ार सोलह में नशाबंदी की घोषणा के बाद राज्य के आय स्रोत में भारी कमी आई है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार ये नुकसान लगभग पचपन सौ करोड़ रुपए प्रति वर्ष है, पर गैर सरकारी आंकड़ों के अनुसार नुकसान लगभग दस हजार करोड़ रुपए प्रति वर्ष है। पंचायत चुनावों में महिलाओं को पचास फीसदी आरक्षण। नशाबंदी महिलाओं को खुश करने की दिशा में नीतीश सरकार द्वारा लिए गए कई कदमों में से एक था। पंचायत चुनावों में महिलाओं को पचास प्रतिशत आरक्षण दिया गया और सरकारी नौकरियों में पैंतीस प्रतिशत। जहां नशाबंदी की सार्थकता और उपयोगिता पर सवाल उठने लाजमी है, खासकर जब ये पूर्ण रूप से असफल साबित हुआ है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि आरक्षण से महिला सशक्तिकरण जमीनी स्तर पर हुआ है, पर क्या इसका चुनावी लाभ Nitish Kumar को होगा? ये अभी बड़ा सवाल है। अगर देखा जाए तो बिहार में महिलाएं बड़ी संख्या में हैं और जनसंख्या में महिला का अनुपात लगभग पुरुषों के बराबर है, पर विधानसभा में महिलाओं का प्रतिनिधित्व लगभग नगण्य रहा है। दो हज़ार पंद्रह में चुने गए विधानसभा में दो सौ तिरालीस में से मात्र अट्ठाईस महिलाएं ही थीं, जो विधानसभा के सदस्यों में ग्यारह दशमलव पांच फीसदी था। शुरू से ही कहीं ना कहीं बिहार महिला प्रतिनिधि चुनने के मामले में उदासीन रहा है। अधिकतर चौंतीस महिला विधायक दो हज़ार दस में चुनी गई थी और उन्नीस सौ बहत्तर के चुनाव में शून्य। शुरुआत में ऐसा नहीं था, पर समय के साथ महिलाओं का प्रतिनिधित्व कम होता गया। उन्नीस सौ सत्तावन में तीस महिला विधायक के रूप में चुनी गई थी, उन्नीस सौ बासठ में पच्चीस, उसके बाद लगातार गिरावट देखने को मिली है। उन्नीस सौ सड़सठ में छह, उन्नीस सौ उनहत्तर में चार, उन्नीस सौ बहत्तर में शून्य, उन्नीस सौ सतहत्तर में तेरह, उन्नीस सौ अस्सी में ग्यारह, उन्नीस सौ चौरासी में पंद्रह, उन्नीस सौ नब्बे में दस, उन्नीस सौ पिचानवे में ग्यारह, दो हज़ार में उन्नीस, दो हज़ार पाँच फरवरी में तीन, दो हज़ार पाँच अक्टूबर में पच्चीस, दो हज़ार दस में चौंतीस और दो हज़ार पंद्रह में अट्ठाईस महिलाएं चुनी गई हैं। महिला मतदाताओं का बढ़ा वोटिंग प्रतिशत।
मजेदार बात यह है कि जहां शुरुआती दौर में महिला मतदाता मतदान से दूर रहती थी और उनका मतदान प्रतिशत काफी कम होता था, पिछले दो विधानसभा चुनावों में पुरुष मतदाताओं की तुलना में महिला मतदाताओं ने अधिक संख्या में मतदान किया है। दो हज़ार दस में पुरुष मतदाताओं का प्रतिशत था इक्यावन दशमलव एक दो और महिला मतदाताओं का चौवन दशमलव चार नौ। ये फासला दो हज़ार पंद्रह में बढ़कर सात प्रतिशत का हो गया, जब तिरपन दशमलव तीन दो प्रतिशत पुरुष और साठ दशमलव चार आठ प्रतिशत महिलाओं ने मतदान के अधिकार का उपयोग किया। महिलाओं को मिला कम अवसर। ऐसा भी नहीं है कि महिला उम्मीदवारों में जीतने की क्षमता में कमी है, बस उन्हें अवसर नहीं दिया जाता। दो हज़ार पंद्रह के चुनाव में राष्ट्रीय जनता दल ने दस महिलाओं को टिकट दिया और सभी चुनाव जीत कर आए। महिलाओं के चैंपियन Nitish Kumar की जनता दल ने दस महिलाओं को मैदान में उतारा और उनमें से नौ चुनाव जीतने में सफल रहीं। कांग्रेस पार्टी ने पांच महिलाओं को टिकट दिया और चार ने चुनाव जीता, पर भारतीय जनता पार्टी कहीं पीछे रह गई। बीजेपी ने चौदह महिलाओं को टिकट दिया, जिनमें से मात्र चार ही चुनाव जीतने में सक्षम रहीं। मौजूदा चुनाव के बाद नए विधानसभा में भी कोई बहुत बदलाव देखने को शायद नहीं मिलेगा, क्योंकि ज्यादातर दलों ने महिलाओं को टिकट देने में फिर से कंजूसी बरती है। जे डी यू ने अपने एक सौ पंद्रह उम्मीदवारों में मात्र बाईस महिलाओं को जगह दी है और बीजेपी ने अपने एक सौ दस उम्मीदवारों में तेरह महिलाओं का नाम शामिल किया है। विपक्षी पार्टियों में भी कमोवेश यही स्थिति है। आर जे डी के एक सौ चौदह उम्मीदवारों में ग्यारह महिलाएं और कांग्रेस के सत्तर की लिस्ट में छह महिलाएं शामिल हैं। लोक जनशक्ति पार्टी इस मामले में सबसे उदार नजर आ रही है। एल जे पी के एक सौ एक सौ चौंतीस उम्मीदवारों की सूची में अट्ठाईस महिलाएं हैं, जो अट्ठाईस दशमलव सात प्रतिशत यानी महिलाओं के तैंतीस प्रतिशत आरक्षण की मांग के सबसे करीब है। Bureau report, nation one.
Nation one की खबरों के अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को लाइक करें, Subscribe करें, पसंद आई वीडियो को शेयर करना ना भूलें और ज्यादा जानकारी के लिए लॉग इन करें W W W dot nation one dot T V पर। अधिक जानकारी के लिए आप हमें ट्विटर, फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो खबरों की ज्यादा जानकारी के लिए बने रहें nation one के साथ।